यूपी के Lakhimpur Kheri में रविवार को हुई झड़प में 8 लोगों की मौत के बाद मामला बेहद संगीन हो गया। आपको बता दें कि गर्मा गया है मामला पूरी तरह से और लखीमपुर में किसान रात से धरना दे रहे हैं। इनकी मांग है कि दोषियों को जब तक कार्रवाई नहीं होती वो धरना जारी रखेंगे। इससे पहले किसान नेता राकेश टिकैत सुबह 4:30 बजे के करीब लखीमपुर पहुंच गए थे और उन्होंने लखीमपुर के एक गुरुद्वारे में किसानों की कमेटी के साथ बैठक की। इस बैठक में आगे की रणनीति भी तय की गई। बैठक से पहले राकेश टिकैत ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा और उनके बेटे Ashish Mishra पर केस दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार करने की भी मांग की। राकेश टिकैत ने किसानों से बैठक के बाद ऐलान कर दिया है, जब तक कार्रवाई नहीं होगी तब तक अंतिम संस्कार नहीं किया जाएगा। इतना ही नहीं, फिलहाल लखीमपुर में धारा 144 लगा दी गई है। नेताओं के आने जाने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। आपको बता दें कि इस मामले में FIR दर्ज की जाएगी और आपको ये भी बता देते हैं कि FIR में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे Ashish Mishra का नाम होना बताया जा रहा है। इस मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा का कहना है कि किसानों के रूप में जो तत्वों का पूरा हंगामा किया गया था, उन्होंने कहा कि किसानों के बीच छुपे हुए कुछ कुछ तत्वों ने उनकी bjp कार्यकर्ताओं की गाड़ियों पर पथराव किया है और लाठी डंडे से वार करने शुरू किए हैं। फिर उन्हें खींचकर लाठी डंडों और तलवारों से मारा पीटा है। इसके वीडियो भी है जो वो सामने उनके पास है। अजय मिश्रा ने यह भी कहा कि उन्होंने गाड़ियों को सड़क से नीचे खाई में धक्का दिया, उन्होंने गाड़ियों में आग लगाई, तोड़फोड़ की। मेरा बेटा कार्यक्रम खत्म होने तक वहीं था। उन जिन्होंने आपको बता दें तरह से घटनाएं की हैं और अगर मेरा बेटा वहां होता तो वो उसकी भी पीट पीट कर हत्या हो सकती थी। हमारे कार्यकर्ता की दुखद मृत्यु हुई है, हमारे 3 कार्यकर्ता और ड्राइवर मारा गया है। हम इसके खिलाफ FIR कराएंगे। इसमें शामिल सभी लोगों पर धारा 302 का केस लगाया जाएगा। क्रूज ड्रग्स मामले में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान सहित तीनों आरोपियों को कोर्ट ने एक ही एनसीबी की हिरासत में भेज दिया है। आज की रात आर्यन खान, अरबाज सेठ मर्चेंट और मुनमुन धमेचा तीनों आरोपियों को एनसीबी के दफ्तर में गुजारनी होगी। आपको बता दें कि आज दोपहर 2:30 बजे कोर्ट नंबर 8 में सुनवाई होगी और तीनों आरोपियों को एनसीबी ने आज मुंबई की किला कोर्ट में पेश किया है।
एनसीबी ने 2 दिनों की हिरासत मांगी थी। कोर्ट ने एक दिन में हिरासत में भेज दिया। कोर्ट में सबसे पहले एनसीबी ने अपनी दलील रखी। एनसीबी ने कहा कि चैट से डीलर से संपर्क में रहने का पता चला है। पहले दिन ही आरोपियों के चैट रिकवर किए गए। एनसीबी ने कहा कि आरोपियों और डीलर को आमने सामने बिठाकर पूछताछ होगी। इसके बाद जाने माने वकील सतीश मानशिंदे ने अपनी बात भी रखी है। उन्होंने कहा कि आर्यन खान के पास से कुछ भी ऐसा बरामद नहीं हुआ है जो ड्रग्स कहलाया जाए। आर्यन को गेस्ट के तौर पर बुलाया गया था, उसने क्रूज का टिकट नहीं लिया था। आपको बता दें कि शनिवार शाम हुई एनसीबी की छापेमारी के दौरान एमडीएम और आपको बता दें कि कोकीन, एमडी और चरस जैसे मादक पदार्थ जो हैं वो बरामद किए गए थे। अधिकारियों ने इसको लेकर कहा कि मादक पदार्थ रोधी एजेंसी ने इस जश्न पार्टी के संबंध में प्राथमिकी दर्ज की। अधिकारी ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर एनसीबी की एक टीम ने अपने क्षेत्रीय निर्देशक समीर वानखेड़े के नेतृत्व में शनिवार शाम को गोवा जाने वाले जहाज पर छापा मारा और कुछ यात्रियों के पास से नशीला पदार्थ जो था वो भी बरामद किया गया। इतना ही नहीं, उन्होंने बताया कि अभियान के दौरान संदिग्धों की तलाशी भी की गई और उनके पास से अलग अलग मादक पदार्थ बरामद किए गए। उन्होंने ये भी कहा कि उनके कपड़ों में भी मादक पदार्थ बरामद हुए।